आज ऐसे ही मैंने राकेश शर्मा जी का वीडियो देखा। इसके पहले भी किसी ने मेरा हाथ देख के जो है मुझे बोला था कि डबल मंगल की रेशा आपके हाथों में है, तो ये बहुत अच्छा साइन है। और आज राकेश शर्मा जी के वीडियो में मैंने सुना कि भाई मंगल रेशा अगर जो है पूरी हो के जितनी आयु की रेशा है, ये जो है ना, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक जितनी आयु की रेशा है, उतनी अगर मंगल की रेशा है तो बहुत ही आप भाग्यशाली हो। पिछले जन्म के पता नहीं कितने पुण्य किया आपने, क्या क्या, ईश्वर सदैव आपके साथ है। तो भाई शायद ये ऐसा ही दिख रहा है, ओके। बट पहले तो मैं इसको समझती थी ये कटी कटी है, ओके। ये ऐसा लग रहा है कि जैसे मानो ये मंगल की रेशा आई है यहाँ से, ओके, ऐसा लग रहा है। फिर दूसरी मंगल रेशा, डबल मंगल रेशा दिख रही है यहाँ से जो है यहाँ जा रही है, ऐसा दिख रहा है। बट इसको ठीक से अगर देखा जाए तो आप देखोगे कि एक ही मंगल की रेशा है जो ऊपर से लेके नीचे तक जा रही है, जो कि ये जॉइंट की वजह से कंफ्यूज किया जा रहा है। आप देख सकते हो कि ये एक ही रेशा है, कटी कटी नहीं है, जो आयु रेशा से लेके नीचे तक है, ओके। तो मतलब आ, ये शुरू हुई मंगल की रेशा और यहाँ से जॉइंट रेशा एक मंगल की, उससे चिपक के ज़रूर आई है, और लेकिन वो मंगल की रेशा डबल मंगल की रेशा है, अलग है। और ये देखिए यहाँ से होते हुए वो यहाँ तक जा रही है, ओके। तो आप देख सकते हो, तो बिल्कुल राकेश शर्मा जी सही बोला है उन्होंने। और मंगल मेरी कुंडली में पराक्रम स्थान में है, जो तृतीय स्थान होता है, गुरु की राशि में है। सबसे बेस्ट स्थान होता है मंगल का तृतीय स्थान, पराक्रम स्थान, ओके। ऐसा इंसान कोई ना कोई पराक्रम करता है। तो मैं सोचती थी मैं कौन सा पराक्रम करने वाली हूँ। तो भाई ये जो अभी मंगल जो है, मंगल किन गुणों से मिक्स है वहाँ पे, ओके। मंगल जो है, मंगल के साथ गुरु है, रेट्रोगेट है युवा अवस्था में, ओके। तो गुरु भी आपके पिछले जन्मों के कर्मों को बताता है। जितना पावरफुल गुरु होता है उतने अच्छे कर्म आपने किए रखे रहते हैं पास्ट लाइफ में। उसके साथ चंद्र है, मंगल है और नेपच्यून है। नेपच्यून बहुत ही आध्यात्मिक प्लैनेट होता है। नेपच्यून धनु राशि में है और जिसकी वजह से तो मतलब नेपच्यून पूरे आध्यात्मिक प्लैनेट से घिरा हुआ है, इसलिए जो है इसलिए जो है मतलब मंगल आध्यात्मिक पराक्रम दिखाएगा, ऐसा मैंने उसका कैलकुलेशन किया है। अब बहुत लोग बोलते हैं कि मेरे हाथ में इतने तिल है, किसी ने कमेंट किया था यहाँ पे शुक्र पर्वत है, ओके, ये यहाँ पे अगर तिल हो तो आ, कोई ना कोई पुरुष जो है आपकी मतलब चरित्र को हनन करना या चरित्र पे दाग लगाकर चला जाता है। तो ऐसी सिचुएशंस होती है लाइफ में जिसकी वजह से आप बदनाम हो जाओ या कुछ ऐसा हो जाओ। यहाँ पे आपके आ, मतलब कोई ऐसा कुकर्म नहीं कि आप समझ में आए ना, बट ये होता है कि ट्विन जर्नी में ऐसा देखा गया है कि भाई ट्विन के आने से भी आप बदनाम हो जाते हो। तो ये कहीं ना कहीं बदनामी को ये मतलब नाम ख़राब होना इस चीज़ को दिखाता है। शुक्र मतलब सेक्स वगैरह, वैवाहिक जीवन का सुख। तो ऐसा जो तिल होते हैं वो विवाह वैवाहिक जीवन में कमी भी लाते हैं, पैसों में कमी लाते हैं और जो है नाम भी ख़राब करते हैं, ओके। तो और भी बहुत सारे साइन हैं, आपको भी दिखे तो बताना मेरी हथेली कुंडली, ओके, देख के। सूर्य रेखा डबल है और वैसे तो जाला अच्छा नहीं बोलते यहाँ पे शनि के नीचे। संतति का तो नो चांस है, ओके, हस्बैंड का भी नो चांस है अभी। आपको भी हस्तरेखा कुछ आए तो ज़रूर बताना।